अलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में गुगल फोटो को अनलिंक करना चाहते हैं तो इसको आप लोग यहाँ पर कैसे कर सकते हैं गुगल फोटो को आप लोग यहाँ पर अनलिंक कैसे करेंगे तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पर Google फोटो को अनलिंक करना है तो आपको यहाँ पर Google फोटो को अनलिंक करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर Google Photo को open कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपने profile वाले icon पे click करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको photo setting का option आता है तो आपको यहाँ पर click करना है यहाँ पर जब आप लोग click करेंगे तो अब आपको यहाँ पर backup का option आता है तो आपको यहाँ पर backup वाले option में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर यह जो backup का option है वहाँ पर आपको इसको इस तरीके से disable कर देना है जब आप लोग disable करेंगे तो इससे क्या होगा कि यह automatically आपके gallery के जो भी photo वागेर रहता है उसको यह backup नहीं ले पाएगा तो इस वज़े से यह unlink हो जाएगा और इसमें आपका कोई भी photo वागेर है यहाँ पर show नहीं करेगा और जो पहले से show कर रहा है उसको आप लोग यहाँ पर delete कर सकते हैं तो वहाँ पर यह जो है हट जाएगा तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर अपने mobile में इसको जो है unlink कर सकते हैं तो दोस्तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और channel को subscribe भी कर लिजिए